नमस्ते प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करते हैं कि आप अपने घर पर कोरोना संबंधी सुरक्षा नियमों का अच्छे से पालन कर रहे हो। समय समय पर साबुन व पानी से हाथ धोना और बाहर निकलते समय मास्क ज़रूर लगाना, ये सब आप अपने घर वालों को अच्छे से याद दिलाते रहते हो, है ना? तो चलिए हम बढ़ते हैं आज की वर्कशीट की तरफ। आज की हमारी वर्कशीट हिंदी की वर्कशीट है, जो कि पाठ थप रोटी थप दाल से ली गई है। वर्कशीट नंबर है 123 और ये वर्कशीट आप आज यानी कि दिन वीरवार और तारीख 3 दिसंबर 2020 को कर रहे हो। 3 दिसंबर की एक खास बात है, 3 दिसंबर को हर साल मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांगजन दिवस, जिसे हम International Day of People with Disabilities भी कहते हैं। हर साल 3 दिसंबर को दुनिया भर में अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांगजन दिवस मनाया जाता है। यह दिन दिव्यांगजनों के प्रति लोगों के दृष्टिकोण यानी कि उनके देखने के नज़रिए में बदलाव लाने के साथ ही दिव्यांगजनों को उनके अधिकारों के बारे में जागरूक कराने और उन्हें आत्मसम्मान तथा समान अधिकार दिलाने के उद्देश्य से मनाया जाता है। आपने अपने आसपास बहुत से ऐसे लोग देखे होंगे जो आँख से देख नहीं पाते या जिन्हें सुनने की क्षमता जो है पूरी नहीं होती या किसी तरह से किसी के चलने की चलने की जो शक्ति है वो पूरी नहीं होती, पैर प्रभावित होते हैं या पैर नहीं होते या हाथों में किसी तरह का अंग भंग होता है। तो इस तरह के सभी लोगों को हम दिव्यांगजनों के समूह में रखते हैं और हमारा मानना है, बल्कि पूरे विश्व का अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ये मानना है कि हमें इन लोगों के साथ समानता का व्यवहार रखना चाहिए और दिव्यांगजनों के लिए जो अधिकार बनाए गए हैं ताकि वो तरक्की कर सके, आगे बढ़ सके और सभी की तरह अपने आप से अपनी ज़रूरत के कामों को पूरा कर सके, उसके लिए उन्हें उनके अधिकारों के बारे में अच्छे से जानकारी दी जाए। तो इसीलिए हर साल 3 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांगजन दिवस मनाया जाता है। इन्हें दिव्य इसीलिए कहा जाता है क्योंकि भले ही इनमें शारीरिक रूप से किसी तरह की कमी हो, लेकिन मन से हौसला पूरा होता है और अपने आप को साबित करने के लिए ये बहुत मेहनत भी करते हैं। उदाहरण के लिए मैं आपको याद दिलाना चाहूँगी दीपा करमरकर, जिनके बारे में आपने पढ़ा था, जो कि एक पैरा एथलेटिक थी, पैरा एथलेटिक चैंपियन, जिनके बारे में आपने पढ़ा था। तो चलिए अब उन्हीं से हम इंस्पायर होते हैं और आप आगे बढ़ते हैं हम अपनी वर्कशीट पर। तो बच्चों, आज की वर्कशीट का नाम है विशेषण। बच्चों, आशा है कि आपने पाठ थप रोटी थप दाल अच्छे से पढ़ा होगा। आइए पाठ के बारे में कुछ और बातें करते हैं। नीचे लिखे वाक्यों को पढ़िए। वाह, खूब चलाया मट्ठा, देखूं यह मीठा है या खट्टा। रोटी कैसी गरम गरम है।
घी से चुपड़ी नरम नरम है। यहाँ मीठा व खट्टा, यह शब्द मट्ठा की और गरम व नरम, यह शब्द रोटी की विशेषता यानी कि खास बात बता रहे हैं। संज्ञा या सर्वनाम शब्दों की विशेषता बताने वाले शब्द विशेषण कहलाते हैं। उदाहरण के लिए आप चित्र में देख सकते हैं, पहले चित्र में है समोसे। कैसे समोसे? चटपटे समोसे। अगले चित्र में रोटी है, नरम रोटी। उससे अगले चित्र में है खीर, साथ में क्या लिखा है? मीठी खीर। तो यहाँ पर समोसे की खास बात है चटपटे, रोटी की खास बात है नरम और खीर की खास बात है मीठी। तो चटपटे, नरम और मीठी, ये तीनों ही शब्द विशेषण कहलाते हैं। अब आते हैं प्रश्न नंबर एक पर। नीचे चित्र में, चित्र के सामने कुछ विशेषण शब्द लिखे हैं। चित्र के लिए सही विशेषण शब्दों को पहचान कर उस पर गोला लगाइए। जैसे कि पहला चित्र है जिसमें एक कप बना हुआ है जिसमें चाय है। तो अब ये क्या, इसके साथ में इन्होंने चार अलग-अलग विशेषण दिए हुए हैं, जैसे कि स्वादिष्ट, चटपटी, हरी, नीली। तो बताइए कि ये जो कप में चीज़ पड़ी है, जो मुझे लग रहा है चाय हो सकता है आपको ये कुछ और लगे, इसकी क्या खास बात हो सकती है? क्या ये स्वादिष्ट है? क्या ये चटपटी हो सकती है? क्या ये हरी हो सकती है? क्या ये नीली हो सकती है? तो जो भी सही विशेषण लगता है इस पर, वो आपको गोला लगाना है उस शब्द पर। अगले चित्र में आप देख सकते हैं एक बंदर जो कि पेड़ की डाल पर है। अब इसके लिए विशेषता क्या लिखी है? लाल, ऊंचा, नटखट और पांच। तो इनमें से सही विशेषण आपको छांटना है। फिर आगे है एक चिड़िया बनी हुई है, इसकी विशेषता लिखी है सुंदर, खुशबूदार, पुरानी, डरावनी। तो आपके हिसाब से इसके ऊपर सही विशेषता या विशेषण शब्द कौन सा होगा, उस पर आप गोला लगाइए। प्रश्न नंबर दो, नीचे कुछ संज्ञा शब्द दिए गए हैं, क्या आप इनके लिए विशेषण लिखने में हमारी मदद करेंगे? तो चलिए, पहला संज्ञा शब्द है किताब। अब ये किताब कैसी भी हो सकती है, कितनी भी हो सकती है, है ना? तो आपको अपनी मर्जी से कोई भी एक संग, इस पर विशेषण शब्द लिखना है। जैसे किताब पर अगर मुझे लिखना हो तो मोटी किताब, या फिर पाँच, एक किताब, या फिर नई किताब, या फिर पुरानी किताब, है ना? तो बहुत सारे अलग-अलग शब्द आप किताब की विशेषता के तौर पर लिख सकते हैं। ऐसे ही अगला शब्द है, अगला संज्ञा शब्द है मिठाई।
अब मिठाई ताज़ी मिठाई भी हो सकती है, मिठाई बासी मिठाई भी हो सकती है, मिठाई गर्मा गर्म भी हो सकती है। सोचिए और अपने हिसाब से लिख लीजिए। उससे अगला शब्द है दाल, दही और रात। आपको इन सभी शब्दों के लिए विशेषण लिखने हैं अपने आप। तो चलिए प्यारे बच्चों, प्रश्न नंबर तीन पर आते हैं। चौदह नवंबर को दीपावली का त्यौहार था। आइए देखते हैं कि आप इस त्यौहार के बारे में कितना जानते हैं। निम्नलिखित शब्दों का प्रयोग करते हुए दीपावली पर अनुच्छेद लिखिए। शब्द हैं अंधेरा, चौदह वर्ष, शानदार, त्योहार, दीप, मिठाइयाँ, सफ़ाई, उपहार, नए, रंग बिरंगे, धनतेरस, रोशनी। तो इन सभी शब्दों का इस्तेमाल करके आपको दीपावली पर एक छोटा सा अनुच्छेद लिखना है। कोशिश कीजिएगा कि सारे ही शब्द आप उस अनुच्छेद में अलग अलग तरीके से इस्तेमाल कर पाएँ। जैसे चौदह वर्ष से हमें क्या याद आता है कि श्री राम जी चौदह वर्ष का वनवास पूरा करके अयोध्या वापस लौटे थे और इसी दिन को हम दीपावली के रूप में मनाते हैं। दीपावली पर जगह जगह दीप यानी कि दिए जलाए जाते हैं, मिठाइयाँ बांटी जाती हैं, लोग घरों की सफाइयाँ करते हैं। दीपावली से कुछ दिन पहले सभी लोग अपने घरों की सफाइयाँ करते हैं। दीपावली के दिन लोग एक दूसरे को उपहार देते हैं। बच्चे और बड़े रंग बिरंगे नए नए कपड़े पहनते हैं। दीपावली से दो दिन पहले धनतेरस भी मनाया जाता है। दीपावली रोशनी का त्योहार है, अंधेरे से उजाले की तरफ़ ले जाने वाला त्योहार है। तो आप अपनी मर्ज़ी से बहुत सारी इस्तेमाल करके शब्दों का लाइनें बना सकते हैं और अच्छा सा एक पैराग्राफ लिख सकते हैं। आखिर में आप दीपावली का चित्र भी बना सकते हैं। तो ये है आपकी आज की वर्कशीट। आप कीजिए अपनी वर्कशीट। हम मिलेंगे कल, तब तक के लिए धन्यवाद।